और हुंकार में सबसे पहले बात पवन खेड़ा से, कांग्रेस के बड़े नेता हैं और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कांग्रेस की तरफ से हुई, इनफैक्ट बीजेपी से पहले ही जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी वो पवन खेड़ा साहब ने ही की थी, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पवन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शुरुआत इस सवाल से कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें आरोप आप किस पर लगा रहे थे, खुद पर, खुद की सरकार पर?
रूबिका जी, 11 अक्टूबर 2018 को मॉरिशस के अटॉर्नी जनरल ने सीबीआई डायरेक्टर को कुछ कागज सौंपे थे। वो कागज क्या थे? वो इस दलाल सुशेन गुप्ता को हुए रस, राफेल की कंपनी से हुए भुगतान के विषय में थे। 23 अक्टूबर को सीबीआई डायरेक्टर को हटा दिया जाता है आधी रात को, और मोदी जी अपने व्यक्ति को बैठा देते हैं नागेश्वर, नागेश्वर राव को। यह नहीं कहा मोदी जी ने सीबीआई डायरेक्टर को कि सुशेन गुप्ता की भूमिका पर जाँच हो, जाँच आज तक नहीं हुई, मामला दफना दिया गया, रफा दफा कर दिया गया। यही नहीं, मार्च 2019 को ईडी ने एक रेड मारी सुशेन गुप्ता पर किसी और प्रकरण में। वहाँ जो गोपनीय कागज रक्षा मंत्रालय से राफेल सौदे से जुड़े हुए मिले, 2015 में इस सौदे में जो बातचीत रक्षा मंत्रालय में हो रही थी, अति गोपनीय कागज, एक नोट मिला जून 24 2014 में, वो दसॉल्ट को लिखता है सुशेन गुप्ता कि मैं नए नेतृत्व से आपकी मीटिंग करवा सकता हूँ।
हाँ।
आज 9 नवंबर 2021 है, जाँच नहीं हुई। मोदी जी क्यों बचा रहे हैं सुशेन गुप्ता को? अरे साहब, हम पर आरोप लगाते हो।
ठीक है, ये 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 इस पर बात हो सकती है, इस पर बात हो सकती है, लेकिन मैं थोड़ा पीछे जा रही हूँ। आपने बहुत कन्वीनियंटली 2019 का जिक्र किया, 2015 का जिक्र किया, 2014 का जिक्र किया।
हाँ हाँ, मैं वहीं आ रहा हूँ, मैं वहीं आ रहा हूँ, नहीं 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 नहीं, वहीं आ रहा हूँ,
ये 2004 से लेकर 2013 में किसकी सरकार थी पवन खेड़ा जी?
बिल्कुल। अब मैं शुरू करता हूँ, उससे भी पहले जाता हूँ। चलिए, सुशेन गुप्ता को दसॉल्ट ने 2000 में अपना एजेंट बनाया, अपना बिचौलिया बनाया। किसकी सरकार थी? और 2000 से 2005 के दौरान सुशेन गुप्ता को करोड़ों रुपए दसॉल्ट ने दिए। किसकी सरकार थी? वाजपेयी जी की सरकार थी।
तो आप ये मान रहे हैं कि ये जो वाजपेयी की सरकार से शुरू हुआ, खेड़ा साहब बस आप, क्योंकि आप, आप ये जानते हैं कि मैं डिबेट करूँगी, उससे पहले आपकी, आपकी इस सफाई को मुझे बहुत बहुत इंपॉर्टेंटली सुनना है।
तो क्या भारतीय जनता पार्टी कह रही है, नहीं नहीं नहीं, सुन लीजिए, मेरी बात नहीं खत्म हुई ना, खत्म नहीं हुई मेरी बात। हाँ बोलिए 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 बोलिए,
आप ये कह रहे हैं कि वाजपेयी की सरकार से शुरू हुआ ये लेन देन आपकी सरकार में भी जारी रहा, 2004 से 2013 में जारी रहा?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सुनिए। अब कंपनी कंपनी किसको अपना एजेंट बनाती है, उसको क्यों पैसे देती है, वो उन दोनों के बीच की बात है। जाँच करिए, हम तो कह रहे हैं तब से जाँच करिए। अरे जब सौदा हमारी सरकार के तहत नहीं हुआ सौदा इनकी सरकार के तहत हुआ और सौदे में नो करप्शन क्लॉज जो हमने रखा था, किसने हटाया? मोदी जी ने खुद हस्तक्षेप करके इंटीग्रिटी क्लॉज हटवाया कि कोई नो करप्शन क्लॉज नहीं होना चाहिए। ये क्यों हुआ भाई? और रक्षा मंत्रालय ने विरोध किया मोदी जी का। ये सब फाइलों पर है, कागजों में है, सार्वजनिक पटल पर है। कानून मंत्रालय ने विरोध किया, लेकिन मोदी जी ने खुद हस्तक्षेप करके बिना टेंडर के 36 विमान, एक विमान की कीमत हमारे वक्त हम खरीद रहे थे 526 करोड़ में, मोदी जी ने बिना टेंडर के, बिना नो करप्शन क्लॉज के 1670 करोड़ में यह सौदा क्यों किया? तो करप्शन नहीं होना चाहिए, ये क्लॉज हम लाएँ, आप हटाओ, सुशन गुप्ता को आप बचाओ, उसके खिलाफ इंक्वायरी आप नहीं करो, बिना टेंडर के जहाज आप खरीदो, 526 करोड़ का जहाज आप 1670 करोड़ में खरीदो और आरोप हम पर लगाओ।
लेकिन बीजेपी तो ये कह रही है कि आप ये जितनी बातें कह रहे हैं ये 2004 से 2013 में हुई है। The bulk of the payments were made before 2013.
जी नहीं।
2013 से पहले किसकी सरकार थी?
रूबिका जी, रूबिका जी, रूबिका जी, मर्डर कब हुआ?
ये सुशेन गुप्ता को जो 14.6 मिलियन पाउंड्स मिले, ये किसने दिए, किसकी सरकार में दिए?
अभी आ, आ रहे, आ रहे हैं, उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं। रूबिका जी, रूबिका जी, सरकार का उसमें क्या रोल था? पूछिए कौन सी डील थी, कौन सी डील हुई थी उस सरकार में जिसमें इसको पैसे मिले? दसौल से तो कोई डील ही नहीं हुई थी हमारी सरकार की, डील तो इन सरकार की हुई है।
आज जो संबित पात्रा आए हैं वो ये कह रहे हैं कि वो इसलिए डील नहीं हुई क्योंकि कमीशन पर कोई बातचीत नहीं हो पाई, कमीशन पर कोई अग्रीमेंट आप लोगों का नहीं हो पाया।
तो जब मर्डर जिसके वक्त हुआ, 302 तो उसी पर लगेगा ना, 302 आप हम पर लगाओगे, मर्डर ये करें। तो इन्होंने बड़ी जल्दी, अच्छा बहुत खूब, बहुत खूब, तो इन्होंने तो बड़ी जल्दबाजी में कमीशन पे एग्रीमेंट कर ली। अरे जब हम पर आप आरोप लगा रहे हो तो जाँच करने से क्यों घबरा रहे हो? पैसे हमने लिए सुशन गुप्ता से, बचा आप रहे हो उसको।
हम्म
ये कौन सी सरकार आई है साहब, इतना बड़ा दिल कि हमें बचाने के लिए आप सुशन गुप्ता को बचा रहे हो, वाह।
तो आप ये कह रहे हैं कि सुशेन गुप्ता से आपका कोई वास्ता नहीं, आपकी सरकार का कोई वास्ता नहीं, आप बिल्कुल साफ सुथरे हैं, जाँच हो जाए।
अरे साहब हम तो, हम तो पिछले 5 साल से मांग रहे हैं, जाँच मांग रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट के मैंडेट के बाद भी आप ये चाहते हैं। हाँ वही मैं कह रही हूं ना कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आपको नहीं मंजूर है, आप जाँच चाहते हैं।
रूबिका जी, सुप्रीम, हाँ, सुप्रीम कोर्ट में क्या ये जानकारियां आई थी? नहीं नहीं, ये जानकारियां आई थी सुप्रीम कोर्ट के बाद ये जानकारियां सार्वजनिक पटल पर आई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया था इस जानकारी से पहले दिया था। ये दो जानकारियां बड़ी गंभीर और बड़ी खतरनाक हैं कि गोपनीय कागज बरामद होने के बाद ईडी के हाथ में वो फाइलें, 1200 कागज हैं और ईडी कोई एक्शन नहीं ले रही। क्यों? इतना बड़ा दिल हो गया मोदी जी का कि एक दलाल को बचाएँगे।
तो खेड़ा साहब आप ये आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि ये 1670 36 प्लेन के जो दिए, उस एक प्लेन पर 4% का जो कमीशन ये सुशेन गुप्ता ने लिया, जो पीरियड आपकी सरकार जिस पीरियड में थी उस पीरियड में लिया, लेकिन आप कह रहे हैं हमें कोई मतलब नहीं, आप जाँच करवा दीजिए, है ना?
नो करप्शन क्लॉज मोदी जी ने क्यों हटाया?
अरे जब सौदा ही नहीं हुआ हमारे वक्त तो हमारे वक्त कैसे ले लिया साहब, ये तो बताइए जरा। सौदा इनके वक्त हुआ, 526 करोड़ का विमान 1670 में बिना टेंडर के ये खरीद रहे हैं, नो करप्शन क्लॉज ये हटा रहे हैं, आरोप हम पर लगा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए इनको।
आरोप आरोप इस सरकार ने नहीं, ये मीडिया पार्ट ने जो रिपोर्ट किया है उस आधार पर हो रहा है।
और जांच क्यों नहीं करवा रहे, जांच से बच क्यों रहे हैं?
आप कह रहे हैं कि ये ये खबर झूठी है?
तो उसी उसी मीडिया पार्ट ने, नहीं नहीं मैं कह रहा हूं ना, उसी मीडिया पार्ट ने क्या कहा कि ईडी को जो बरामदगी हुई उसमें क्या लिखा हुआ था कि इस सरकार के बड़े नेतृत्व से मीटिंग करवा सकता है सुशेन गुप्ता। उसी मीडिया पार्ट ने कहा कि 2000 से वो पैसे ले रहा है उस कंपनी से।
तो ये सुशेन गुप्ता जो है, नहीं ये सुशेन गुप्ता जो है वो वाजपेयी के टाइम में था, फिर आपके टाइम में था कि नहीं था?
उसी मीडिया पार्ट ने कहा कि मोदी जी ने हस्तक्षेप करके ये डील करवाई।
आपके टाइम में उसे पैसा मिला कि नहीं मिला?
अरे वो कंपनी से पूछिए, हम तो कह रहे हैं सारी जा, हम तो, हमें क्या मतलब है, से जांच करवाइए, सुशेन गुप्ता की भी जांच करिए, डसॉल्ट की भी जांच करिए, सारी हम तो खुद जांच की मांग पिछले पांच साल से कर रहे हैं।
ओके, ये चीज आपने क्लियर कर दी कि आप कह रहे हैं अभी भी, अच्छा आप ये कह रहे हैं कि अभी भी हम जांच के लिए तैयार हैं।
और कौन बचा रहा है सुशेन गुप्ता को? नरेंद्र मोदी बचा रहे हैं।
ये 2004 से लेकर 2013 में अगर किसी तरह का किसी तरह का पैसा सुशेन गुप्ता को मिला है तो उसके लिए भी तैयार है।
हम तैयार हैं, हम मांग रहे हैं जा, जांच से बचा कौन रहा है, हम तो ये पूछ रहे हैं आपसे।
ठीक है, मैं इसी सवाल से अब मैं इसी सवाल से अब आगे बढ़ती हूं।
अरे हमारा क्या मतलब भाई, कोई निजी व्यक्ति को कोई कंपनी पैसे दे,
नहीं नहीं, तो आप कह रहे हैं जांच करवाइए। 2007 से 2013 में अगर कोई घपला हुआ तो उसकी जांच 2014 की सरकार कैसे करेगी?
अरे हम तो आज से कह रहे हैं, आपके, आप, आपके, मैं, मैं आपसे मैं पूछ रहा हूं, 2014 के बाद सारी बरामदगी हो रही है, 15 की डॉक्यूमेंट्स निकल कर आ रहे हैं, उस वक्त की तो कोई बरामदगी नहीं हुई।
मैं ये समझना चाह रही हूं।
अरुण जेटली साहब को एक चिट्ठी जाती है, गोपनीय चिट्ठी, वो इसके घर से बरामद होती है, और वो चिट्ठी कब जाती है? जब अरुण जेटली रक्षा मंत्री थे।
ओके ओके, आप ये कह रहे हैं ये मामला जो है वो आगे बढ़ेगा, ठीक है, आप अभी भी जांच पर टिके हुए हैं।
तो जांच तो अभी की सरकार कराएगी, इन्हीं के वक्त की सारी बरामदगियां।
पवन जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अब इस डिबेट को आगे बढ़ा रही हूं। कांग्रेस ये कह रही है कि अभी भी, ओके, आप ये कह रहे हैं अभी भी जांच होनी चाहिए, चाहे वो 2004 से 2013 का मामला हो कि उसके बाद का मामला हो।
हमारी मांग है जांच होनी चाहिए।
ABP news आपको रखे आगे।